इसके बाद भी उसको और मन नहीं भरता है, तो क्या करता है कि 100 ग्राम और कम देने की कोशिश करता है, तो इसके बहुत नाए तरीका में आपको सिखाऊंगा, तरीका क्या होगा, यह होगा, पहले CP, SP, स्टार्टिंग किस्प में CP कितना है, 40, SP कितना है, 45, अब 100 ग्राम का फाइदा कर रहा है, मतलब 900 ग्राम दे रहा होगा, और 1000 रुपय का दाम ले रहा होगा, ठीक है, तो क्या करेंगे, हम इन दोनों को मल्टिप्लाई करेंगे, ऐसे, और इन दोनों का रिश्यो तो 4 रुपय का चीज को 5 रुपय में वो बेच रहा है, तो कितना प्रॉफिट कर रहा है, 1 रुपय, 1 रुपय किस पर कर रहा है, 4 रुपय पर, into 100, 25, तो इस तरीके से इसको हम लोग solve कर सकते हैं,